Hello friends, welcome back to another video. तो कैसे हो आप लोग? आई होप कि बढ़िया होगे। तो आप लोगों ने इस टाइप का लिरिक्स वाली वीडियो इंस्टाग्राम पर ज़रूर देखा होगा, बहुत ज़्यादा ट्रेंड करता है, यूट्यूब पर भी बहुत ज़्यादा चलता है। इस टाइप का जो टेक्स्ट है उसको क्रिएट करने के लिए हम लोग को आफ्टर इफेक्ट का ज़रूरत होता है। मतलब कि इस टाइप का टेक्स्ट होता है वो पीसी वगैरह में एडिट होता है, बट हम लोग इसको मोबाइल से करने वाले हैं। मोबाइल में इसको थोड़ा सा इजी तरीके से करने वाले हैं। और इस टाइप का अगर आप लोग टेक्स्ट टाइप करते हो काफ़ी प्रोफेशनल आप लोग का वीडियो लगता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को यही बताऊंगा कि ये जो टेक्स्ट है उसको कैसे क्रिएट करते हैं। सारा स्टेप इस वीडियो में आप लोग को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करना, नहीं तो समझ नहीं आएगा। इस टाइप का जो टेक्स्ट है उसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है, बट देखने में भी इतना प्रोफेशनल लगता है कि आप लोगों का वीडियो काफ़ी ज़्यादा रैंक करता है। तो चलो वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। टेक्स्ट क्रिएट करने के लिए हम लोग CapCut का यूज़ करेंगे। तो CapCut यूज़ करने के लिए आप लोगों को कोई सा भी एक वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। तो मैंने पहले से यही कनेक्ट कर लिया है, देख सकते हो। उसके बाद CapCut ओपन कर लेना। CapCut ओपन कर लेने के बाद इस टाइप से इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाता है। आप लोगों को एक ब्लैक पेज ऐड करना है, तो मैंने पहले से ही ऐड करके रखा है। इस टाइप से आप लोग ब्लैक पेज ऐड कर लेना। उसके बाद इधर का जो प्रोसेस है थोड़ा सा टफ है, आप लोग देखते जाना फिर अप्लाई करते जाना। तो इस टाइप से मैंने एक ब्लैक पेज ऐड किया है। इसका जो लेंथ है वो छः सेकंड का है, बट हम लोग इसको तीन से चार सेकंड, मतलब कि आप लोग जितना भी रखना चाहते हो उतना आप लोग रख सकते हो। यहाँ से मैंने रख दिया तीन सेकंड। अब यहाँ से हम लोग अपना जो टेक्स्ट है उसको टाइप करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ से टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे, ये टेक्स्ट करेंगे, फिर जो भी आप लोग टेक्स्ट लिखना चाहते हो उसको लिख देना है। इस टाइप से लिख लेंगे। अब इसमें जो फॉन्ट है उसको चेंज करेंगे। फॉन्ट आप लोग को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो ये वाला फॉन्ट आप लोग यूज करेंगे, पैंटन ट्रायल एक्स्ट्रा बोल्ड, इसको यूज करना है। आप लोग चाहते हो कि दूसरा यूज कर दें तो आप लोग उसको कर सकते हो, बट ये वाला जो फॉन्ट है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ से हम लोग इसमें थोड़ा सा ग्लो ऐड करेंगे। यहाँ से ये वाला ग्लो को ऐड करेंगे। आप लोग एडजस्टमेंट देख लो, इसको थोड़ा सा कम करना ट्वेंटी फाइव के अकॉर्डिंग, रेंज है उसको थोड़ा सा बढ़ा देना इतना सिक्सटी या सेवेंटी तक। फिर आप लोग का जो ग्लो ऐड हो जाएगा। यहाँ से शेडो में जाएंगे, ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लेना, इसको फुल कर देंगे। ब्लर है उसको भी थोड़ा सा इंक्रीज कर लेना फिफ्टी तक। उसके बाद डिस्टेंस को भी थोड़ा सा हम लोग को इंक्रीज करना है इतना। उसके बाद इसमें एनिमेशन ऐड करना है। एनिमेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करता है। तो यहाँ से हम लोग फेड इन को सेलेक्ट करेंगे। आप लोग यही सेलेक्ट करना, दूसरा मत करना। उसके बाद इसका जो लेंथ है रख लेना जीरो पॉइंट थ्री सेकंड के अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ से राइट क्लिक करेंगे। अब जहाँ से ये फेड हो रहा है वहाँ से इसको कॉपी करना है। पर उससे पहले हम लोग को इधर स्क्रॉल करना है। देन यहाँ से बेसिक में जाकर इसको हम लोग को इधर स्क्रॉल करना है। एक्स एक्सिस है उसको इस टाइप से आप लोगों को, सॉरी ये वाला हो गया, वाई एक्सिस है उसको थोड़ा सा भी मतलब इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ से हाँ इसको हम लोग थ्री वर्ड टाइप करने वाले हैं। तो यहाँ से आप लोगों का जो स्पेसिंग है वो अच्छे से हो जाए, उस उतना आप लोगों को इस साइड खिसकाना है इसको। फिर यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद इसको दो बार डुप्लीकेट करेंगे, दो बार। उसके बाद इसको यहाँ से जहाँ से फेड हो रहा है वहाँ से आप लोगों को इसको ऐड करना है, ये देख सकते हो। और उसके बाद सेम इसको भी करना है, जहाँ से ये फेड हो रहा है वहाँ से इसको ऐड करना है इस टाइप से। फिर कैसा एनिमेशन बनता है आप लोगों को बताता हूँ यहाँ से। हाँ ओके, अब इतना हम लोग को रखना है लेंथ को, जितना हम लोग का फर्स्ट टेक्स्ट है उतना। ओके, अब इसमें टाइप करना है, मतलब कि जो भी आप लोग टेक्स्ट टाइप करना चाहते हो उसको कर लेना। यहाँ से मैं लिख देता हूँ। अब इधर से इसमें जाएंगे बेसिक में। अब इसको हम लोग को इधर स्क्रॉल करना है, इसको भी करना है इधर, इसको मिडिल में रखना है। ओके, हो गया हम लोग का वीडियो। एक बार प्ले करके आप लोग को बता देता हूँ कि किस टाइप का एनिमेशन बना है, देख सकते हो। और अब हम लोग का वीडियो रेडी हो गया है। यहाँ से एक और चीज़ आप लोग को बता देता हूँ, काफ़ी प्रोफेशनल लगता है। यहाँ से सॉरी स्टाइल में जाएंगे, उसके बाद यहाँ से इसका ओपेसिटी उसको पूरा डाउन करना है आप लोग को। उसके बाद स्टॉक में जाना है, वाइट कलर ही सेलेक्ट रखना और इसको यहाँ से फुल कर देना। फुल मत करना, ज़्यादा हो गया, यहाँ से थोड़ा सा रखना ताकि इस टाइप का आप लोगों को स्टाइल देखने को मिल जाए। आप लोगों को जितना आप लोगों को स्टॉक चाहिए उतना आप लोग कर लेना। देख सकते हो काफ़ी प्रोफेशनल लग रहा है। और एक बार प्ले करके देख लेते हैं, सब चीज़ सेम होने वाला है। हाँ, ये काफ़ी मस्त लग रहा है। अब इसको हम लोग को एक्सपोर्ट करना है। यहाँ से एक्सपोर्ट पर टैप करेंगे, इसको फुल कर देना, यहाँ से राइट क्लिक कर देना, मतलब कि एक्सपोर्ट कर देना। वीडियो हम लोग का एक्सपोर्ट हो गया। यहाँ से आप लोग को प्ले करके दिखा देता हूँ। काफ़ी मस्त हम लोग का एनिमेशन है वो लग गया है। यहाँ से डन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर आप लोग को टैप करना है, देन एक ब्लैक पेज ऐड कर लेना है। यहाँ से मैं जल्दी से ऐड कर लेता हूँ। अब हम लोगों ने जो वीडियो अभी एक्सपोर्ट किया था उसको यहाँ से ओवरले में ऐड करना है। यहाँ से उस वाले वीडियो को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। ये वाला वीडियो है हम लोग का, इसको यहाँ से ऐड कर लेना। इस टाइप से इंटरफेस आप लोग को देखने को मिल जाता है। और सबसे पहले हम लोग को इसका रेशियो चेंज करना है, इसको मैं बताना भूल गया। इसको यहाँ से ये वाला सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम लोग का वीडियो को थोड़ा सा जूम करना है इस टाइप से। अब इधर स्क्रॉल करके इसमें मास्क का यूज करेंगे। ये रहा मास्क, आप लोग को इस पर टैप करना है। देन कुछ इस टाइप से इंटरफेस आप लोग को देखने को मिल जाता है। बहुत सारे ऑप्शंस आप लोग को देखने को मिलेंगे। यहाँ से फर्स्ट वाला हम लोग को सेलेक्ट करना है, इसी पर एक बार और टैप करेंगे। देन यहाँ से रोटेट का ऑप्शन आप लोग को मिल जाता है। यहाँ से हम लोग इसको 90 डिग्री रोटेट करेंगे, माइनस नाइन्टी डिग्री आप लोग को रखना है।
यहाँ से 90 डिग्री। उसके बाद इसका जो फैदर है उसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देना, लाइक थर्टी या फोर्टी के अकॉर्डिंग इतना। उसके बाद इसमें की फ्रेम्स का यूज करेंगे हम लोग, इसको यहाँ से इस टाइप से खींच लेना। यहाँ से फिर से पोजीशन में जाएंगे और फर्स्ट में एक की फ्रेम देना है यहाँ से। उसके बाद लास्ट में आएंगे और ये जो वाई एक्सिस है, सॉरी एक्स एक्सिस है, उसको इस साइड मूव करना है। पूरा जित-, जितना भी हो सके उसको आप लोगों को मूव करना है, लास्ट तक ले जाना है हम लोग को। उसके बाद इस टाइप से आप लोगों को इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ से इसको डाउन कर देना, इसको यहाँ से राइट क्लिक कर देना। फिर हम लोग के सामने कुछ एनिमेशन टाइप से बनकर आ जाएगा। आप लोग को वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ, देख सकते हो काफ़ी मस्त लग रहा है वीडियो हम लोग का। और इसमें आप लोग चाहो तो ग्राफ भी यूज कर सकते हो। यहाँ से फिर से मास्क वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से आप लोग को ग्राफ का ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल जाता है, इस पर टैप करना है और जो ग्राफ मैं बता रहा हूँ उसी को यूज करना काफ़ी मस्त लगता है। इधर स्क्रॉल करके एज आउट थ्री ये वाला है, इसको आप लोग को यूज करना है। इसे थोड़ा सा फास्ट देन स्लो इस टाइप से होता है तो काफ़ी कूल लगता है। यहाँ से राइट क्लिक करेंगे। अब इसमें एक एनिमेशन डालना है हम लोग को, यहाँ से एनिमेशन में जाएंगे, देन यहाँ से एक अच्छा सा एनिमेशन सेलेक्ट करेंगे। जो एनिमेशन मैं बता रहा हूँ उसी को यूज करना। यहाँ से आउट एनिमेशन में जाएंगे। इनमें आप लोगों को कोई सा भी एनिमेशन यूज करने की ज़रूरत नहीं है। आउट एनिमेशन में आएंगे और फेड आउट को सेलेक्ट करेंगे और लेंथ को रख लेना है जीरो पॉइंट थ्री के आसपास। हाँ, ये सही लग रहा है। उसके बाद ये वाला वीडियो हम लोग का रेडी हो गया है। इसको यहाँ से एक्सपोर्ट करना है। यहाँ से जो भी रेजुलेशन आप लोग रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग रख कर एक्सपोर्ट कर लेना। डन पर क्लिक करके हम लोग को फिर से एक न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन, फिर से न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। यहाँ से फिर से एक ब्लैक पेपर आप लोग को ऐड करना होगा। इस टाइप से आप लोग को इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसमें फिर से एक टेक्स्ट टाइप करना है। यहाँ से टेक्स्ट वाले ऑप्शन में फिर से जाएंगे, एड टेक्स्ट करके जो भी आप लोग स्टाइलिश फॉन्ट में लिखना चाहते हो उसको यहाँ से टाइप कर लेना। लाइक मैं ले लेता हूँ Tutorialvala। उसके बाद जो भी फॉन्ट हम लोग यूज करेंगे सारा चीज़ आप लोग को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ये वाला फॉन्ट में जाएंगे और यहाँ से ये वाला जो फॉन्ट है हम लोग का उसको हम लोग को यूज करना है। बेटर टाइम है, आप लोग अगर दा फॉन्ट में से जाकर इसको डाउनलोड करना चाहते हो तब भी कर सकते हो, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से भी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से राइट क्लिक कर देंगे, एनिमेशन वगैरह नहीं डालना है। और मैं फिर से आप लोगों को रेशियो को चेंज करना बताना भूल गया। यहाँ से रेशियो को एक ही सेलेक्ट कर रखना, पहले से हम लोग यूट्यूब वगैरह वाला सेलेक्ट करके रखे हैं। आप लोग को यही सब में ऐड करते जाना है। यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, टेक्स्ट को थोड़ा सा बड़ा करना है, इस पर टाइप करके इसको इस टाइप से खींच लेंगे।
अब स्टार्टिंग में आएँगे और इधर स्क्रॉल करेंगे, देख सकते हो यहाँ से इधर स्क्रॉल करेंगे और ड्रॉ का एक ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाता है। इस पर आप लोगों को टैप करना है। देन कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से बहुत सारा आप लोग को ब्रश देखने को मिल जाता है। तो हम लोग को ये वाला ब्रश सेलेक्ट करना है। आप लोग देख लेना ये वाला है। आप लोगों को ये वाला सेलेक्ट रखना है। इसका जो साइज़ है उसको थर्टी के आसपास रखना और यहाँ से ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लेना। फिर हम लोगों ने टेक्स्ट भी टाइप किया है Tutorialvala, उसको यहाँ से पेंट करना है। तो आप लोग स्क्रीन पर देखते जाओ जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा आप लोग को भी करते जाना है। ओके, इतना हो जाने के बाद हम लोग का ड्राइंग कंप्लीट हो गया। यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, देन एक लेयर आप लोग के सामने क्रिएट होकर आ जाएगा इस टाइप से। हम लोग को यहाँ इस पर एनिमेशन यूज करना है, इस पर टैप करेंगे और जो एनिमेशन इसको इसमें बताता हूँ आप लोग को इसको ही यूज करना है। काफ़ी मस्त एनिमेशन है। जैसे फर्स्ट वाला हम लोगों को यूज करना है, इन एनिमेशन का फर्स्ट वाला आप लोग को यूज करना है। उसके बाद आप लोग इसका लेंथ देख लेना कि कितना फास्ट चाहिए कि कितना स्लो चाहिए आप लोगों को। देख सकते हो टू सेकंड में काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ से राइट पर क्लिक करेंगे और एक बार फिर से प्ले करके आप लोग को दिखा देता हूँ। ओके, काफ़ी मस्त लग रहा है। उसके बाद यहाँ से फिर से इसको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट हो जाने के बाद डन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से अभी जो एक्सपोर्ट किया है उसको यहाँ से ऐड करना है। यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर आप लोग को फिर से टैप करना है। यहाँ से एल्बम में जाकर इसको सेलेक्ट कर लेंगे। जो अभी हम लोगों ने एक्सपोर्ट किया था उसको यहाँ से सेलेक्ट करना है। इस टाइप से आप लोग को इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को इस पर टैप करना है और हम लोग को वीडियो को रिवर्स करना है। रिवर्स करने के लिए आप लोग को इधर स्क्रॉल करना है और लास्ट में चले जाना है। देन आप लोग को एक रिवर्स का एक टूल मिलता है, आप लोग को इस पर टैप करना है। फिर हम लोग का जो वीडियो है रिवर्स हो जाएगा। हम लोग का वीडियो रिवर्स हो गया है, एक बार प्ले करके देख लेते हैं। हाँ, काफ़ी मस्त रिजल्ट आया है हम लोग का, देख सकते हो। यहाँ से हम लोग को जो फर्स्ट में जो ब्लैक है उसको यहाँ से रिमूव करना है। तो यहाँ से जहाँ तक आप लोग का ब्लैक पार्ट है वहाँ तक आप लोगों को डिलीट कर देना है। यहाँ से हम लोग का ब्लैक पार्ट है, यहाँ से इसको इस टाइप से कट कर देना। और यहाँ लास्ट में आएंगे, यहाँ से इधर स्क्रॉल करना है और लास्ट में आप लोगों को ये वाला ऑप्शन मिलता है फ्रीज का, आप लोग को इस पर टैप करना है। फिर यहाँ से एक फ़ोटो क्रिएट हो जाएगा। इसका लेंथ को थोड़ा सा कम कर देना, तीन सेकंड का आप लोग के सामने लेयर क्रिएट होगा। इसको यहाँ से थोड़ा सा कम कर देना टू सेकंड के आसपास। उसके बाद आप लोग एक बार रिजल्ट देख सकते हो। ओके, काफ़ी मस्त लग रहा है। इसको फिर से हम लोग को एक्सपोर्ट करना है, यहाँ से रेजुलेशन वगैरह सेलेक्ट कर लेना, देन फिर से एक्सपोर्ट कर लेना। डन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से फिर से न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर आप लोगों को टैप करना है। देन एक सॉलिड कलर आप लोग को ले लेना है, जिसको भी आप लोग मतलब कि टेक्स्ट को जो भी कलर में आप लोग रखना चाहते हो उसको यहाँ से ऐड कर लेना। मेरे पास दो से तीन कलर मैंने सेलेक्ट करके रखे हैं, उसको यहाँ से ऐड कर लेता हूँ।
और आप लोग ऐसा कलर सेलेक्ट करना कि लाइन के जैसे हो, जैसे कि एक कलर भी लेना, उसके बाद ये वाला कलर लेना, देन ये वाला, फिर ये वाला, इस टाइप से आप लोगों को कलर सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप लोग दो से तीन कलर आप लोग सेलेक्ट कर लेना। यहाँ से इधर स्क्रॉल करके इसका भी रेशियो हम लोग ये वाला कर लेते हैं। उसके बाद ये जो फोटो है उसको यहाँ से जूम कर लेना इस टाइप से। देन अभी जो हम लोगों ने वीडियो एक्सपोर्ट किया है Tutorialvala, ऐसे लिख कर उसको यहाँ से ओवरले में ऐड करना है। यहाँ से वीडियो में जाकर उस वाले वीडियो को ऐड कर लेते हैं और उसके अकॉर्डिंग इसका भी लेंथ को आप लोग को इंक्रीज करना है, मतलब कि दोनों एक इक्वल में रहेगा तो काफ़ी मस्त रहेगा। यहाँ से इस टाइप से कट कर लेंगे और इसको यहाँ से थोड़ा सा जूम करना है। अब आप लोग को ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इस प्लेस का, आप लोग को इस पर टैप करना है, यहाँ से डार्क एंड सेलेक्ट कर लेना है। फिर हम लोग का जो टेक्स्ट है बैकग्राउंड के लाइक इन्वर्स हो जाएगा इस टाइप से। आप लोगों को अब इसको एक्सपोर्ट करना है। इसी टाइप से दो तीन कलर को आप लोगों को फिर से लेकर इसी टाइप से एक्सपोर्ट करना है, जैसे मैं करते जा रहा हूँ। आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा, वैसे आप लोग को भी दो से तीन कलर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर से आप लोग को न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन पर टैप करके तीनों हम लोगों ने जो वीडियो को अभी एक्सपोर्ट किया था कलर वाइज, उन तीनों को आप लोग को लाइन अप से इसको ऐड करना है। लाइन से तीनों को हम लोगों ने ऐड कर लिया है इस टाइप से। और आप लोग को एक आइडिया देता हूँ, वैसे आप लोगों को भी करते जाना है। यहाँ से हम लोगों का स्टार्टिंग में इस टाइप से जो कलर हम लोगों ने ब्लेंड किया था उसी कलर का आ जाएगा सॉलिड कलर, उसको आप लोगों को कट करना है। देख सकते हो यहाँ से हम लोग का जो कलर है वो हट गया है, यहाँ से इस पर टैप करके इसको हटा देना है। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को आधे आधे को कट करते जाना है। जैसे मैं बता देता हूँ, यहाँ से आर तक हम लोग को यहाँ से लेना है, उसके बाद यहाँ से कट करके इसको डिलीट कर देना है। देन हम लोग का जो सेकंड वीडियो है उसको यहाँ से आर से लेना है, यहाँ से ओके, यहाँ से कट करेंगे और आगे के पार्ट को हम लोग को डिलीट करना है। देन इसको थोड़ा सा आगे आएंगे और यहाँ से कोई सा भी एक वर्ड फिर से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ हम लोगों ने यहाँ से वी सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ से इसको कट करके डिलीट करना है। उसके बाद यहाँ से हम लोग को वी से स्टार्ट करना है, यहाँ से वी स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से इस पर कट करके इस टाइप से डिलीट कर देंगे। अब एक बार प्ले करके देख लेते हैं कि किस टाइप से हम लोगों ने वीडियो क्रिएट किया है। देख सकते हो कलर चेंज हो रहा है और यही हम लोग को चाहिए। इतना हो जाने के बाद हम लोग को वीडियो में ट्रांजेक्शन ऐड करना है, इस पर टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ से ओवरले वाले ऑप्शन में जाकर इधर स्क्रॉल करना है और मिक्स का एक नाम से आप लोगों को एक ट्रांजेक्शन मिलेगा, इस पर आप लोगों को टैप करना है। लेंथ को 0.1 रख लेना क्योंकि हम लोग का जो क्लिप है छोटा छोटा है तो दोनों में अप्लाई नहीं होगा। तो उसके बाद यहाँ से अप्लाई टू ऑल पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। फिर हम लोग का जो एनिमेशन है इस टाइप से वो रेडी हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को वीडियो को फिर से एक्सपोर्ट करना है। अब यहाँ से डन पर क्लिक करेंगे और फिर से न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पर आप लोग को टैप करना है। उसके बाद जो हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो एक्सपोर्ट किया था उसको यहाँ से ऐड करना है। तो फर्स्ट वाले वीडियो हम लोग का ये है, उसको यहाँ से ऐड कर लेना इस टाइप से, देख सकते हो। एक बार प्ले करके देख लेते हैं। ओके, परफेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर आना है हम लोग को, देन ओवरले में जाकर हम लोग को उस वाले वीडियो को ऐड करना है जिसको हम लोगों ने अभी एक्सपोर्ट किया। तो अभी एक्सपोर्ट वाला ये वाला वीडियो है हम लोग का, यहाँ से इस पर टैप करके ऐड कर लेना है इसको। अब इसका जो स्पीड है उसको थोड़ा सा इंक्रीज करना है हम लोग को यहाँ से। ओके, इतना सही लग रहा है। उसके बाद इसको हम लोग को ब्लेंड करना है, यहाँ से स्प्लाइस वाले ऑप्शन में जाकर आप लोगों को स्क्रीन सेलेक्ट करना है। यहाँ से ये वाला सॉरी फिल्टर है। उसके बाद यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, देन ये जो टेक्स्ट है उसको छोटा करेंगे और इसको थोड़ा सा छोटा चाहिए। ओके, ये सही लग रहा है। उसके बाद यहाँ से ये वाला टेक्स्ट को हम लोग जहाँ पर भी आप लोग रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर लेना। उसके बाद आप लोग को वीडियो को प्ले करना है। इसका स्पीड को थोड़ा सा और इंक्रीज करना है ताकि हम लोग का जो ये वाला वीडियो है उसके इक्वल में आ जाए। तो इसको थोड़ा सा आगे कर देते हैं, इस पर टैप करेंगे, थोड़ा सा आगे करेंगे। इसके स्पीड को थोड़ा सा इंक्रीज करना है हम लोग को, यहाँ से स्पीड में जाकर इसके इक्वल आ जाए उतना आप लोग को इंक्रीज करना है, देख सकते हो इस टाइप से। ओके, काफ़ी सही लग रहा है हम लोग का वीडियो। उसके बाद हम लोग का ये वाला टेक्स्ट है वो रेडी हो गया है। उसके बाद आप लोग को ये वाले वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। देन जो भी क्लिप में आप लोग इसको ऐड करना चाहते हैं उसको यहाँ से ब्लेंड करके उसको सेलेक्ट कर लेना।